तो हेलो और वेलकम अगें दोस्तों देखो इस्टोरी अच्छी हो, कॉंटेंट अच्छा हो लेकिन उसके बाद भी वो गलोरी नहीं मिलना जो डिजर्ब करते हो तो कहीं न कहीं दिल टूटता है लेकिन कहते हैं ना जब उपर वाला साथ हो, भले नाथ साथ हो तब सब पॉस लिया क्योंकि entertainment के नाम पर लोग मसाला देखना जादा पसंद करते हैं ना कि बदले में ऐसा content जो कुछ सिखा जाए, या दोस्तों लेकिन अपने content के दम पर OMG2 गदर 2 से टकर लेकर अपने हिस्से की audience अब छीन के ला रही है, भले movie ने opening बहुत slow करी, भले OMG2 की growth पहले दिन पर बिल्कुल average थी, लेकिन कल से यानि दूसरे दिन से movie बहुत सांदार grow कर रही है, अक्सेफाजी की movie अब track में आ रही है, दोबारा से और haters को करारा जवाब देत हुए, फिल्म सुपर हिट का भी tag अपने नाम कर रही है, या दोस्तों movie को अमित्राय के direction में मात्र 1.500 क्रो आकड़ा अब उपर जाता दिख रहा है, जहां दोस्तों movie को बहुत underestimate किया गया था, पहले तो यह कि अगर ये फिल्म 11 अगस्त यानि परसोना रिलीज होके, अगर किसी और दिन रिलीज होती, तो साइध इस फिल्म के आंकड़े में दो गुना बढ़ातरी देखने को मिलती हर दिन, लेकिन फिर भी दोस्तों अपने content के दम पर इस फिल्म ने काफी अच्छी कमाई करी है, साथ ही सभी यूटूबर्स ने भी movie को बहुत अच्छे review दे हैं, और public की तरफ से भी काफी strong reaction देखने को मिल रहे हैं, तो मुझे लगता है opening तो solid ना हो पाई, लेकिन second और third day में movie growth में काफी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, और audience अब gather 2 को छोड़कर omg2 की तरफ भागती हुई भी दिख रही है, जहां दोस्तों पंकस तिरपाठी की performance ने सभी का दिल लूट लिया है, उनकी comic timing ने एक तरफा movie में dominant किया है, इसी के साथ अकसे पाजी edge भोला के मांस collection के साथ एक average opening से खाता खोला था, अपने opening day में morning occupancy rate slow थी, लेकिन afternoon और evening तक अच्छा खासा occupancy rate देखने को मिला था, और अपने पहले दिन net Indian box office collection 10 क्रोन का करा था और gross Indian box office collection 12 क्रोन के आसपास पहुचाया था, गदर 2 से इसका class नहीं होता, तो साइद ये आकड़ा अप 25 क्रोन तक जा सकता था अराम से, क्योंकि public की तरफ से बहुत positive review मिले movie को अपने पहले दिन के बाद, और critics ने भी content base पर इस साल की one of the best film बताया है movie omg2 को, इसी के साथ दोस्तों बात करे कल यानी second day में कैसी growth थी movie की, तो yes, कल परसों से अच्छी खासी occupancy rate के साथ अच्छी growth क अपने नाम करे थे, और all Indian net box office collection लगबग 15 करोन 50 लाग के आज पास collect करा था, कल end of the day तक, खर बात करे आज यानी third day की, तो yes, आज लगबग 8 करोन तक की advanced collection करके movie ने third day में जवर्दस हुंकार भरी है, और morning occupancy rate लगबग 30-35% के साथ, after noon और evening में भी काफी सोज अपने खाते म अपने खर बात करे थे, और पूरी दुनिया से पहले तीन दिन का worldwide box office collection लगबग 66 करोन के आखड़े को तच कर लेगा, दोस्तो मूबी को पब्लिक की तरफ से काफी अच्छे review मिल रहे हैं हो, और पूरी दुनिया से पहले तीन दिन का worldwide box office collection लगबग 66 करोन के आखड़े को positive response भी मिल रहा है, तो अनुमान ये लगाए जा रहा है कि अपने पहले हफते में धमाका करने वाली है ये फिल्म, तो मैंने बहुत बोल लिया अब आपके बारे, अगर आप लोगों ने भी OMG 2 को देख लिया है, तो आपको ये फिल्म कैसे लगी, अपना experience comment box पर जरू सेर कर